पिंटू शिंग यादो आप सभी का स्वागत करते हैं भोच पूरी रिमशी में दोस्तों जिस तरीके से खेसारी लाल यादो ने एक बयान दिया था और वो बयान ये था कि तुमर जीवत तबू तोहरा घर में जोनबाटे उ सुहर नाबाजी और ये बयान जो है वो पवन सि की पतनी जो जोएती सुंग है जिनको लेकर तलाग की खबरे जो है वो शोशल मेडिया पर सामने आ रहा है इस मिबाद के बीच उन्होंने कुछ ऐसा पोस्ट कर दिया है जिसकी चर्चा पोचपूर इंडस्टी में होने लगे है जोएती सिंग ने क्या कुछ पोस्ट किया ह था तो वहीं उनकी दुश्री पतनी जोएती भी शादी के कुछ मेहने बाद उनसे अलग हो गए जोएती ने पवन सिंग और उनके परिवार पर गंभीर आरोब भी लगाये हैं और तब से ये दोनों अलग रह रहे हैं जोएती सोशल मेडिया पर एक्टिव हैं और आए दि जोएती ने अपने बालों को खुला रखा है और माथे पर टी का लगाया हुआ है तस्बीर देखकर ऐसा लग रहा है कि वह किसी पुलिया के किनारे बैटी है मिनिमल मेक अप में जोएती सिंग का ये लूग कमाल का लग रहा है लेकिन उससे भी खास बात है वो मैसेज जो जोएती सिंग ने कैप्शन में लिखा है इस साल दुआ है कि तेरे सामने ही ना आओं जोएती सिंग ने अपने इस पोस्ट के कैप्शन में लिखा है कि पिछले साल खौफ ता कि तुझे खोना दूँ इस साल दुआ है कि तेरे सामने ही ना आओं यूँ तो कैप्शन में ज हिसाब लाइक्स मिलते नजर आ रहें पोस्ट आने पर लोगे पोण सिंग को लोग कमेंट करने बात करें तो इन फोटोस पर आ रहा है लोगों की रियक्शन की तो युज़र ने कमेंट शेक्स में लिखा है कि पिलिज आप भाईया के जीवन में फिर से लोट आये ना इसी तरह एक फैन लिखा है कि परवन सिंग बहुत अच्छे इंसान है मैं उनका शबोट करता हूँ और आप के लिए चाहता हूँ कि आप उनके साथ रहें एक शक्स ने ऐसा लिखा है कि ऐसा लगता है कि कोई बीच रास्ते में छोड़ दिया है तो अभी बात के बीच जिस तरीके से उनकी पत्नी ने जो की जोटी शिंग है उन्होंने पोस्ट डाला है वो शोशल मेडिया पर काफी जारा वारल हो रहा है पाकिस पर आपके क्या पत्त करिया है कमेंट बॉक्स बताइए आले बात